So, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुती बढ़िया होंगे और मेरी पिछली वीडियो में जो मैंने बताया था कि देहरदून में भूल एक को कैसे देखें भूल एक वेबसाइट को कैसे देखें और उससे मुटेशन कैसे पता करें ये वीडियो काफी लोगों को पसंद आया और उससे ज्यादा पसंद आया मेरा उससे पहले वाला वीडियो जिसमें मैंने बताया था कि देहरदून में किन 5 पॉइंट्स के हिसाब से आप प्रॉपर्टीज को पसंद करें आज मैं एक ऐसा वीडियो लेकर आ रहा हूं जो कि आपको और हेल्प करेगा सही प्रॉपर्टीज को आरिटिफाई करने में और इस्पेशली एक पॉइंट था जिसमें बहुत कमेंट्स में मुझसे पूछ रहे थे मेरे सब्सक्राइबर्स की मेरे मैं इहां पर जमीन ले रहा हूं या मैंने इहां पर जमीन ली है तो क्या वो किसी विवाद में तो नहीं है कहीं इसमें कोई खसरे में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है तो इस तरह का अगर कोई आपको पास कोई इस्शू है इसके लिए सबसे ज़्यादा प्रसान रहते हैं लोग, तो मैं एक छोटी सी एक आपको एक website बताने की कोशिश करूँगा, जिसमें आपको थोड़ा सा help मिल पाएगा इस चीज को आरिंडिफाय करने में, तो एक उत्राकन सरकार की ही एक website है, उत्राकन government की website है, जिसमें आप कहता है कि इस website में जितने भी खसरे दे रहें, इसके लावा किसी खसरे में रोक ना हो, हो सकता है कि इसके लावा भी किसी खसरे में रोक हो, लेकिन जिन जिन का इसमें लिस्टेड हो रखा है नाम, इसमें लिस्टेड है इस website में उनमें तो पक्का ही रोक है, उसमें तो के बार में बताऊँगा ठीक है तो मैं आपको ले चलता हूँ उसी वेबसाइट पर तो वेबसाइट का नाम मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर है इसका नाम आप में आपको देख सकते हैं इसका नाम आपको बहुत सारे ओप्सेंस मिलेंगे लेकिन आपको जिस ऑप्शन में जाना है वो है प्रोहिबिटेट खसरा यह लिखा हूँ आपको जैसे ही आप क्लिक करेंगे प्रोहिबिटेट खसरा में ठीक है तो एक नया विंडो खुलेगा एक नया टैब खुलेगा पुराना टैब आपको यहीं पर रहेगा ठीक है नया टैब खुलेगा और उपर जब लिखावाएगा वह होगा online.registrationuk.gov.in slash e underscore search slash band khasra underscore district dot aspx इसका address बता रहा है आपको इसका address बता रहा है कि यह एक यह list करेगा उन खसरा को जिनमें की band लगा हुआ हुआ है यह पूरे उत्राखंड के जितने भी खसरा है जिनमें band लगावा है किसी भी कारण वर्स उन सबके बारे में यहां पर लिस्टिंग मिलती है तो अब यह खुले में सब्सक्राइब लग रहा है जब खुलेगा तो उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसमें किस तरह की लिस्टिंग्स आपको दिख सकती है तो यह जो पॉर्टल है ना यह बहुत ही काम का पॉर्टल है अगर आप किसी पॉर्टल को ले रहे हैं उत्राखंड में या देहरादून में या कहीं पे भी तो आपको इस पॉर्टल पर एक बार जरूर आना है ठीक है बेसिकने यह पोर्टर है इस पोर्टर की हेलप से जो रेजिस्ट्रिरulates रेजिस्ट्री होती है، वह वह बहुत सारी चीजें में आपको एक एक करके वह सारी चीज़ था यह ड़ते है아서 आपको और क्या-क्या आपको क्या इस वेब साइट के बार में पूरी डिटेस चाहिए एक-एक जो ऑप्शन से सारी चीज आपको बतानी है यह नहीं ठीक है फिलाल अभी हम इसका वेट कर लेते हैं कि यह कब खुलता है थोड़ा सा मेरा इंटरनेट स्लो है थोड़ा सा टाइम लग रहा है मैंसे अभी रिकॉर्डिंग को पॉस्ट कर देता हूं ठीक है ताकि वीडियो लंबी ना बने अर ये मेरा पेज़ खुल गया है ठीक है अप जैसी मेरा ये फिल लिश्टिंग आ गई है कि अलमोडा में चार जमीनों में बैन लगा है ठीक है चार खस का सडाम में लगाया थीक शर में एक में पाुट में जूमल में देख्या ऐस 28 में थोड़ा से जूम कर दिता हूँ थोड़ा और ताकि आपको अच्छे से दिखे अगर जो मोबाइल में देख रहे हैं तो देहरादून में लगभग 28 खसरों में बैन लगा हुआ है ठीक है पौड़ीगडवाल में 19 खसरों में बैन लगा हुआ है हरीदवार में 39 यानि की इसके नीचे इन्होंने data दे रखा है कि सरो के हिसाब से डेटा दे रखा है कि देहरादून में विकासनेगर में 6 जगा पर है विकासनेगर के अंदर देहरादून 1, 2, 3, 4 zone में इन में कोई बैन नहीं लगा है देहरादून के zone number 1 पर 22 जगा पर बैन लगा है तो यह पूरी इस लिस्ट में एक सेकेंड मैं इसको थोड़ आपने आपको दूसरी तरफ कर लेता हूं तो इस लिस्ट में अगर आप देखोगे तो पूरी विस्तार से दे रखाया देखिए डिस्ट्रिक्ट यहां पर दे रखिए है एसारो यहां पर दे रखाया है विलेज लोकेशन दे लगाया है और दूसरे डिस्क्रिप्शन जिसमें दे रखिए तो यहां पर आप देखिए इस वेबसाइट के इस कोने में जाकर करके आप पूरी जनकारी ले सकते हैं कि कौन-कौन से जमीनों में और कौन-कौन से खसरे नंबर में जैन लगा है तो मैं जैसे देहरादून म कि देख लेते हैं महकमपूर में हाई-कोट दिल्ली हाई-कोट द्वारा देखिए ठीक है इन-न संपत्यों में देखिए बेन लगा हूई है तो आगे चलके अगर आप यहां पर धरंपूर में अगर महुकमपूर्ग साइड अगर देख रहे हैं जमीन को तो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि इन संपत्यों में आपको देखना है यहन में बैन लगा हुआ है और यह प्रोभिशन किस के लिए लगा हुआ है पार्टी के लिए लगा हुआ है ठीक है इसके अलावा अ बात से डोईवाला टाउन एरिया से प्रारम होने तक यह मानेने नियाले द्वारा इस इस खसरा नंबर पे बैन लगा हुआ है तो यह देखिए मिठी भेरी में लगा हुआ है ब्लैन सिविल जजज द्वारा अठानेवे और 104 खसरा नंबर पे तो यहाँ पर देखिए कितन जानकारी मिल जाएगी और सिर्फ देरादुन की नहीं सारे पूरे उत्राखंड की तो इस बहुत ही इंपोर्टेंट मतलब मैं आपने इस यूट्यूब यूट्यू चैनल से आपको एक ऐसी चानकारी दे रहा हूं जो की काफी लोग बताते नहीं है और सब कुछ ऐसी चल ऑधीए अरम वाला में देखिए रहता में देखिए अर्यम लोडा कमीटी द्वारा देखिए इतनी सारे मैं इन इसी तरह देखिए विकासनेगर में देखिए इस्ट होप टाउनद में इस ठोप टाउन में देख लीजिए आप इतने जो खसरे नमबर है 22.09, 22.24, 22.70 इन पे भी रोक लगी विए 22.21 पे रोक लगी विए सब रेजिस्टरार द्वारा तो देखिए कितनी इंपोर्टेंट जानकारी है इसमें ठीक है तो इस जानकारी से आप ठगी का सिकार होने से बच सकते हैं और मैं तो ये कहूंगा कि आपको इस वेबसाइट में जाना चाहिए ठीक है एक तरीका तो ये है ठीक है I hope आपको ये चीज पसंद आई हो कि किस तरह से ये वेब साइट ये पोर्टल जो है आपको बताती है कि किस तरह से किन-किन जगहों पे उत्राखंड में रोक लगी है ठीक है मैं फिर से एक चीज और दोराना चाहूंगा कि अगर मान लिया यह से सरसरी निगाह देने के लिए लिस्टिंग उसमें तो रोक लगी ही लगी है बाकी जगह पर आपको देखिए चेक करवाना चाहिए मैं यह नहीं कहा रहा है कि अगर इस पर नहीं लिखा है तो इसका मत्तब आपकी जवीन पर आप प्रॉपर्टी देख रहे हैं उसकी लीगल चास नहीं करवा है मैं बिल्क जानकारी अफसर बनाते हैं तो कभी-कभी इसमें एड होने में डिले हो जाता है तो इसके भरोसे आप पूरी तरह से नहीं देखिए लेकिन अगर आपका खासरा नंबर जो आप खरीदना चाहरे हैं इसकी इसमें लिस्टिंग है फिर तो आपको पूरी तरह से सचेथ हो ज ले रहे हैं उत्राखंड में या देहरदून में तो इस वेबसाइट पर आगर जुरूर देखेंगे मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको जरा सभी इस वीडियो से फायदा पहुंचा हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मैं आगे चल